हमारे साथ इस समय फोन लाइन पर जुड़े हैं स्रिवान विपीन भाई पठेल विपीन भाई नमस्ते देखिए अब तो मोडेरा पुरे देश के लिए एक मोडेल के रूप में चर्चा में आया गया है लेकिन जब आपको अपने रिष्टेदार परिचीत सब बाते पूछत होंगे तो आप उनको क्या बताते हैं क्या फायदा हुआ सब लोग हमेरे को पूछते हैं तो हम कहते हैं हमेरे जो भीज बिल आता था लाइट बिल वह अभी जिरो आ रहा है और कभी सत्तर रुपे आता है पर लेकिन हमेरे पूरे गाव में जो आर्सी परिस्थिती है वो से पहले जो बिजली बिल की चिंता थी वो खतम हो गई अब अपने घर में ही खुदी बिजली का कारखाना के मालिक बन गए खुद का अपना घर के चट पर बिजली बढ़ रही है तो क्या ये बदलाव जो आया है उसकी गाउं के लोगों पर क्या आसर है मतलब बिजली का बिल भी गया और सुविदा बढ़ गई जनजट भी गया सर और सब जब आप आए थे और तो थीडी सो जो उद्गाटन किया तो इसके बाद तो मोटेरा गाउं में चार चांद लग गया सर और वो जो शेक्रेटरी आये थे सर जी जी तो वो गाउं ठेमस हो गया सर या ये इनके सेकेटरी जनरल उनकी खुद की इच्छा थी उन्हों मुझे बड़ा आगरा किया है तो मैं वहाँ जा के देखना चाहता हूँ चलिए विपिन भाई आपको और आपके गाउं के सब लोगों को मेरी तरब से बहुत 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 सुपकामना है और दुनिया आप मैंसे प्रेणा ले और ये सोलार एनरजी का भियान गर-गर चले ठीक है सर हम लोगों को बताएंगे कि भी सोलार लगवाओ आपके पैसे से भी लगवाओ तो बहुत फाइदा है हाँ लोगों को समझाईए चलिए बहुत बहुत सुपकामना है धन्यवाद भया थैंक्य सर थैंक्य सर मेरा जीवन धन्य हो आपसे बात करके विपिन भाई का बहुत बहुत धन्यवाद आईए अब मोडेरा गाउं में वर्षाबेन से भी बात करेंगे हेलो नमस्ते सर नमस्ते नमस्ते वर्षाबेन कैसे हैं आप बहुत अच्छे सर आप कैसे हैं मैं बहुत ठीक हूँ हम धन्य हो गए सर आपसे बात करके आच्छा वर्षावेन आप मोधेरा में आप तो एक तो फोजी परिवार से हैं फोजी परिवार से हुँ में आर्मी एक्षमेन के वाइस बोल रही हुँ सर तो पहले हिंदुतान में कहां कहां जाने का मुखा मिला आपको यह फोज में होने के कारा है आप हिंदी भी बढ़िया बोल रही हो मुझे बताइए मोढेरा में जो इतना बड़ा परिवर्तन आया यह 16 रूप्टॉप प्लांट आपने लगवा दिया जो शुरू में लोग कह रहे होंगे तब तो आपको मन में आया होगा यह क्या मटलव है क्या कर रहे है क्या होगा ऐसे थोड़ी विजली आती है सब बात है कि अपकर मन मैं होगी अब क्या अनुबवा रहा है इसका फायदा क्या हुआ है बहु eer हमारे में इस ब्लकूल इलक्तर시면 सब दिजे भर में ला रखी है सर, सब यूज कर रहे हैं हम आपकी वज़े से सर, बील आता ही नहीं है तो हम फ्री माइन से सब यूज कर सकते हैं न? ये बात सही है, आपने बीजिनी का अधिक्तम उप्योग करने के लिए मन बना लिया है? बना लिया सर, बना लिया, अभी हमें कोई लिक्त ही नहीं है, हम फ्री माइन से सब यूज कर सकते हैं सर और गाउं के बाकी लोग भी खुश है इसके कारण? बहुत बहुत खुश है सर आपके पति देव तो वहां सुरी मंदिर में काम करते हैं, तो वहां वो जो लाइट शो हुआ, इतना बड़ा इवेंट हुआ, और अभी दुनिया भर के महमान आ रहे हैं अब गाउं का विकास तो हम सब को मिल करके करना है हाँ हाँ सर हम आपके साथ है और मैं तो मोडेरा के लोगों का अभिनंदन करूँगा, क्योंकि गाउं ने इस योजना को स्विकार किया और उनको विश्वास हो गया, हाँ हम अपने घर में बिजली बना सकते है 24 गंटे सर हमारे घर में बिजली आती है और हम बहुत खुर से चलिए, मेरी आपको बहुत शुक्कामना है जो पैसे बचे है इसका बच्चों के बलाई के लिए उप्योग कीजिए उन पैसों का अच्छा हो ताकि आपका जिवन को फायदा हो मेरी आपको बहुत शुक्कामना है और सब मोढेरा वालों को मेरे नमस्कार साथियों वर्षामेन और विपिन भाई ने जो बताया है वो पूरे देश के लिए गाउं शहरों के लिए एक प्रेड़ना है मोढेरा का ये अनुभव पूरे देश में दोहराये जा सकता है